क्या आप भी अपने चेहरे से काले पन को, दाग धब्बों को, सन बन को, डी टैन को, डार्क पैचिस को, काले निशानों को दूर बगाना चाहते हो और अपने चेहरे के उपर लाना चाहते हैं एक प्यारा सा गलो और एक प्यार सी चमक तो इस face pack को जरूर ट्राइ कीजिए ये face pack आपके चेहरे के दागधबों को light करके आपकी skin को bright बनाएगा आपकी skin को एक tone में कर देगा पैचिस से बन जाते हैं ना skin के उपर वो ठीक करके आपकी skin को एक सार करेगा और आपको आपका मन पसंद result अचीव करने में आपकी बहुत help करेगा Hi everyone, आपका आपके अपने चैनल beauty with nature by सुनीता सैनी में बहुत बहुत स्वागत है कैसे हो आप सब लोग, I hope आप सब लोग खुश होंगे तो इस face pack को हम कैसे बनाएंगे, कैसे लगाएंगे, हफते में कितनी बार लगाएंगे, कितनी देर लगा का रखेंगे इसके बारे में बात कर लेते हैं हम अपनी वीडियो में तो चली सबसे पहले मैं अपने चेहरे को साफ कर लेती हूँ फेस को साफ करने के बाद ही हमें फेस पैक का इस्तेमाल करना चाहिए ये तो हमारे चहरे के उपर दाने निकल सकते हैं ब्लैक हैड्स वैट हैड्स हो सकते हैं इसलिए अपने फेस को साफ करना बहुत जरूरी है मैं अपने फेस को साफ करने के लिए गुलाब जल ले रही हूँ अगर आपके पास गुलाब जल नहीं है या आपको सूट नहीं करता तो आप कच्छा दूद ले सकते हो या किसी भी फेस वोश है अपने फेस को वोश कीजिए उसके बाद ही फेस पैक का इस्तेमाल कीजिए देखिए मैंने अपने फेस को साफ कर लिया है अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स प्रोसेस फेस पैक की तरफ फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले मैं लूँगी एक चमच चावल का आटा चावल का आटा हमारे स्किन के ऊपर नैच्रल तरीके से ग्लो लाता है ये हमें चहरे के दाग धबों से चुटकारा दिलाता है और ये हमारे चहरे के ऊपर जल्दी से जूरी और फाइन लाइंस को भी नहीं आने देता अब मैं इसमें एड कर रही हूँ एक चमच आलू का पल्प मैंने यहाँ पर आलू का पल्प लिया है अगर आप आलू का रस लेना चाहते हो तो आप आलू का रस भी ले सकते हो आलू का रस हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाता है चहरे के कालेपन को हटाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है दाग धब्यों को हटाता है इसके रगुलर इस्तेमाल से हमारी स्किन टोन एक सार हो जाती है अब मैं इसमें एड़ करूँगी एक चमच टमाटर का पल्प टमाटर का पल्प सन्बन से बचाएगा अगर सन्बन हो गया है तो उसको ठीक करने में हेल्प करेगा हमारे चाहरे से डड़ स्किन को निकाल देता है ये हमारे ओपन पोर्स को श्रिंग करता है जिससे हमारे स्किन चिकनी बनती है और इसके साथ साथ ये एजिंग के प्रोसेस को भी स्लो करता है अब मैं इसमें आड़ करूंगी 4-5 भूंधे coconut oil की यह optional है अगर आपकी skin oily है तो आप coconut oil को skip कर दें लेकिन अगर आपकी skin dry है तो coconut oil को जरूर डाले यह आपकी skin को बहुत ही ज़ता soft और मुलाइम बना देगा यह anti-aging से भरपूर है यह हमारे चेहरे के दागधबों को light करके हमा करूंगी और अब मैं इसमें एड करूंगी थोड़ा सा गुलाब जल और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके अपने पूरे चहरे और गर्दन के उपर लगा लेंगे इस फेस पैक के रेगुलर इस्तेमाल करने से यह हमारे चहरे के काले पन को दूर बगाएगा अगर चहरे क के उपर मुहासे हो रहे हैं बलैक हैट्स हो रहे हैं तो यह फेस पैक हमें उससे भी छुटकारा दिलाएगा इसके इस्तेमाल से हमारी स्किन हमेशा ही गलो करती रहेगी हमेशा ही चमकती रहेगी अगर आपकी आँखों के निचे डार्क सरकल है आप इस फेस पैक को कि आमौरबी कीजिए, आप अपने चहरे को साधे पानी से दिन में चार से पांच बार जरूर दोएं बस आपने फेसवाष का इस्ट्माल निकरना Nope Invest का खास ख्याल रखना है अगर अपने चहरे को धोते समें बार-बार फेसवाष का तो ये face wash आपकी skin से natural oil को निकाल देगा और आपकी skin को dry बना देगा जिससे आपकी skin dull लगने लग जाएगी और आपके चहरे के उपर बहुत ही जल्दी से wrinkles और fine lines आने लग जाएगी और आपकी skin बहुत ही जल्दी बूरी दिखाई देने लग जाएगी इसलिए आपने face पे बार बार face wash का इस्तेमाल बिलकुल नहीं करना और face wash करने के बाद अपनी skin को moisture आई जरूर करना वैस्त तो friends ये face pack बिलकुल natural है लेकिन फिर भी अगर आपको इसमें से कोई ingredient suit नहीं करता तो उसको skip कर दें या patch test करके देखें उसके बाद ही इस face pack का इस्तेमाल करें क्योंकि हमें अपनी skin को सुन्दर बनाना है सुस्त बनाना है खराब नहीं करना देखे मेरा face pack लग चुका है अब मैं आपको मिलूँगी 15 मिनट के बाद मैं इस face pack को अपने चहरे के ओपर 15 मिनट असानी से रख सकती हूँ क्योंकि मैंने इसमें टमाटर के पल्प का इस्तेमाल किया है अलू के पल्प का इस्तेमाल किया है जो मेरे इस face pack को dry नहीं होने देगा और मेरी skin को किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा अब मैं आपको मिलती हूँ 15 मिनट के बाद देखिए इस face pack को लगे 15 मिनट हो चुके है अब मैं अपने face को साफ करके दिखाती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका result देखिए कैसा लग रहा है आपको बहुत ही प्यारा result आया friends अब मैं अपने face को wash करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका final result देखिए face wash करने के बाद result आप खुद देखिए कैसा लग रहा है आपको result बहुत ही ज़्यादा glow कर रही है skin बहुत ही ज़्यादा चमक रही है अब time मैं अपने skin को moisturize करने का मैं अपने skin को moisturize करने के लिए अपना बनाया cucumber moisturizer का इस्तेमाल कर रही हूँ आप भी अपना मन पसंद कोई भी moisturize लगाएं लेकिन face wash करने के बाद अपने skin को moisturize जरूर करें तो आप भी इस प्यारे से amazing से face pack को बनाएं इसके amazing benefits उठाएं तो फिर मिलेंगे हम अपनी next video में तब तक के लिए bye bye